महराज परिक्षित बीरों की स्रंखला में आने वाले अभिमन्यू के आत्मस थे जब वे अपनी मा की कोक में थे तब उन्हें दिखाई देता है कि अस्वत धामा द्वारा छोड़ा गया तीर उनका नास करने के लिए उनकी तरफ आ रहा है वे ये देखते ही हैं कि अगले ही पल उनके सामने एक कांती और तेज से परिपूर्ण व्यक्ति अपनी उंग्ली में चक्र लिए उस तीर को नश्ट कर देता है और उनकी रक्षा करता है उनकी रक्षा करता है इस किस्से में इस बात को ध्यान रखना चाहिए आज का किस्सा इसी के इर्द गिर्द है नमस्कार स्वागत है आपका विश्व संबाद के इन रुपए आज हम बात कर रहे हैं देश की रक्षा के लिए योगदान देने वाले अनेक वतंत्रता संग्राम सेनानियों में से एक हेमु कलानी जी की आज से यह देश उनका सताब्दी वर्ष मनाने जा रहा है तो आईए जानते हैं आकर हेमु कलानी जी कौन थे और देश की स्वाधीनता में उनका कितना योगदान था एक कुसाग्र बुद्धी तैराक और धावक हेमु कलानी बच्पन से ही मात्र भूमी की रक्चा के लिए अपने आपको समर्पित करने वाले व्यक्तियों में से एक थे वे सिर्फ साथ वर्ष की उम्र में ही अपने हाथ में तिरंगा जंडा लेकर अंग्रेजों के उन इस्थलों पर जाते जहां पर अंग्रेज रहते थे और वहां पर भारत को स्वतंत्र कराने के लिए सभाएं करते वे सिंद्ध के लोगों को लगतार अंग्रेज वस्तूओं के वहिस्कार और स्वदेशी अपनाने के लिए बारवा जागरत करते 23 मार्च सन 1923 को सिंद्ध प्रांद के शक्कर मेजन में हेमु कालानी जी का एक बाक्या हमें बताता है कि कैसे उनका संपूर्ण जीवन देश के लिए समर्पित रहा चुकि वे सिंद्ध प्रांद से आते थे और उन्हें इस बात की जानकारी लग गई थी कि लगतार अंग्रेजों को बिरोध हो रहा है उनके बिरोध को कम करने के लिए अंग्रेजी सेना बारूद और बंदूकें लेकर सिंद्ध से बलुचिस्तान की ओल जा रही है और वो ट्रेन उनके सहर से गुजरने वाली थी तब एमू कालाणी जी ने अपने सांतियों के साथ मिलकर एक योजना बनाई कि क्यों ना उस ट्रेन की पट्री को ही वे उखार फेंकें और उस ट्रेन को दुरगटना ग्रस्त कर दें ताकि वहवारूद आगे ना ले जा सके यह योजना वे अपने सांतियों के साथ बना कर उस पर अमल करी रहे थे और रात के समय ट्रेन की पट्रीयों को उखारने के लिए वे अपने मित्रों के साथ हतोडे भाले इत्यादी लेकर वहाँ पहुँचे तब इसकी जानकारी वहाँ घूम रहे पुलिस बालों को लग पुलिस ने हिमू कालाणी जी को वहीं पर गिरफतार कर लिया इसके बाद उन्हें कोर्ट में पेस किया गया कोर्ट ने उन्हें अजीवन कारवास दे दिया और फिर यह अजीवन कारवास उनको फासी की सजा देने में बदल गया हेमु कालाणी जी का जीवन देश के लिए समर पित रहा अंतिम समय भी जब उन्हें फासी पर चड़ाया जा रहा था इससे पूर्व जब उनसे पूछा गया कि वे अपनी अंतिम इक्षा में क्या चाहते हैं तो हेमु कालाणी ने वड़े ही पूर्जा और सा के साथ कहा कि व रक्षा के लिए समर पित रहा और हमें बताता है कि कैसे वीरों ने देश और राष्ट की अस्मिता के लिए अपने आप को बलिदान कर दिया लेकिन देश को स्वतंत कराने में कोई कसर नहीं छोड़ी